हाई गाईज आज हम शुरू करने जा रहे हैं साइंस का चैप्टर वन क्लास टेंथ के लिए इस सिरीज में हम देखेंगे चैप्टर वन टू एंड तक इसमें complete course होगा doubt comments के जरीए भी पूछ सकते हो और Sunday को live sessions होगे उनमें भी आप पूछ सकते हो तो I hope आप वीडियो को अंत तक देखिएगा तभी आपको समझ में आप आप पूरा ठीक है तो देरी ना करते होगे हैं chemical reactions जो चैप्टर है हमारा first उस पर बढ़ते हैं तो chemical reactions होती क है आपको पता है देली लाइफ में chemical reactions देखते हो आप डेली लाइफ में chemical reactions देखते हो और दूद को अगर room temperature पर रख देते हो कि में केट्टें टंबर्चर तो बोक्या किस चीज में कर दोड़त ओधा कंजर कर दक दोड़त दाइकेंदर लाइड जाता है कि अपर दीटेंकल रियक्शन तो यहीं पेदेख लिए ने दूसरी गयंकल रियक्शन अगर ग्रेप्स लेट्टें अन्गूर तो वह सड़ जा है तो हुविस्का इंयुको बता रहों हो आपको टीघ कुछ स्धृता है टो राइज गए तेट होता हाओन कि है थीचर्ट बबर academy हम सास लें उसरीट स्वां entities ठीक है और भी अनेको चाहिए दिल्लाइफ में हम देखते हैं या फिर करते हैं ठीक तो अब एक देख लिएक्शन्स में मतलब हमने पता कैसे लगा कि यह केमिकल रिएक्शन्स हैं बताइए या तो अब यह पॉइंट्स नोट कर लिए यह इंपूर्टन पॉइंट रही है स्टार लगांके एक इपॉटन पॉइंट है यह तो उसकी स्टेट चेंज होगी यह इंपुर्ण इस्टेट चेंज होगी यह तो चेंजिन स्टेट हो यह फिर चेंजिन कलर ऊचाहिए कि इसका एक्जमपल देता हूं मैं चलो डिली लाइफ पर देता हूं अगर खाना उनाते हैं तब पहले सब्जी और कुछ और होता है बाद में कुछ और हो जलता है तो भी एक क्या केमिकल डियक्शन नीता है या चेंज इन टेम्ट्रेचर हो चेंज इन टेम्प्रेचर या फिर चेंज इवल्यूशन ऑफ गैस के अंदर से गैस निकले है ठीक है तो यह चार चीज अगर हमें दिख रही है उसके अंदर तो केमिकल डियक्शन पर्फॉर्म हो रही है ठीक है तो अब देखते है कि हम जैसे एक एक्जामपल देखते है केमेस्ट्री पर एक्जामपल देख लेते हैं परले तो यह और से लिए इसमें यह गैस लिए टेयर से लिए इसका ठीक है एंजी रिबन पर निबंग किया है फीट देखें एंजी अगनेशन अक्साइड यह भी तो कह एक तो स्टेट चेल हो रही है इसकी यह देखिए इदर से पहले तो यह से ब्लडी के सिर्श्ट डिए टो में था खेर फिर फिर इइजी खाऊवी था यह में इसके बाद हम देखते हैं कि केमिकल डैक्शन पर फ़र्म तो वी तो इसको हम रिप्रजेंट कैसे करेंगे representation of chemical reaction तो chemical reaction को represent करने का एक मातर तरिका है chemical equations ठीक है क्या chemical equation chemical equation chemical equation किसे बढ़ी तरह simplest form में chemical reaction को लिखने को यम क्या बलते है chemical equation simplest form में chemical reaction को लिखने के तरीके कौन क्या बलते है chemical equation जैसे कि इसको मैंने देखिए यह इतनी सी चीज़े थी magnesium ribbon लिया उसको बर्न किया air में से O2 आया heat दी burn किया तो हीट दी होगी फिर यहारा magnesium oxide बना जो की powder बनेगा white powder इतनी सी चीज़े में इतने से में लिखनेगा तो इसको इसको इतनी सी चीज़े में लिखनेगा chemical equation ठीक है reactants की मदद से क्या बनेगा product बनेगा product बनेगा ठीक है reactants की मदद से product बनेगा help भी चाहिएगी उसको product बनने के लिए ठीक है वो help को उन देगा उसको उन क्या बलते है जैसे यह heat दो या फिर temperature भी हो सकता है ठीक है जो की chemical reaction को बती दे मतलब बढ़ावा दे chemical reaction होने को perform करने के लिए उन सब चीज़ों को हम बलते है chemical reagents प्लस यह चीज़ कोई होता है आपको chemical reagents ठीक है इसके उन पर क्याफ्य से जया सकती है या तो temperature आज सकता है या फिर temperature देने पर आसकता है या फिर कोई मैं तारिकता हो आपको temperature कम जादे करने से या फिर कोई substance देने से आसकता substance जैसे इस कोई और reaction में जैसे Mg देने से reaction की speed गट जाती हो increase करता बसे श्पेइब chemical reaction में मतलब होजाथ ओती तो है chemical reaction बड़ उसको fast कर देता थोड़ा ठीक है अब देखिया अब left hand side में representation कैसे करते है chemical reaction के यह LHS है left hand side इससे RHS जाएगा ठीक है right hand side की तरफ जाएगी और यह arrow donate करेगी क्या यह वाली arrow donate करेगी हमें denote करेगी क्या कि chemical reaction left hand side से right hand side की तरफ जाएगी ठीक है left hand side में हमारे reactants होगे reactants right hand side में हमारे product होगे product product ठीक है तो left hand side से right hand side की तरफ जाएगा reactant क्या होते है the reactants are the substance that used in the chemical reaction ठीक है reactants होते है जो chemical reaction में यूज हुआ है शुरुआत हुए ठीक है और product क्या होता है जो की reactants की मदद से जो substance निकल के आया chemical reaction होने के बाद उसे हम product होते है ठीक है तो अब मैं यह पोज करके definitions लिख देता हूँ अब आपके लिए किस-किस की definition लिख दू एक तो chemical equation की और एक reactant की एक लिख देता हूँ reactant chemical product की और chemical equation की लिख देता हूँ एक chemical reaction की लिख देता हूँ हांजी देखिये तो अब आप मैं यह definitions लिख दी है chemical reaction chemical reaction बताये था हमाने conversion of reactant into product with the help of substance some substance is known as chemical reaction chemical equation chemical equation कै इसको ही simplest way मैं कै प्रिजेंट कर देंट को का उते है chemical equation the simplest way to represent the chemical reaction is known as chemical equation reactant reactant क्या है जो एरो बेस्ट साइट प्रेजिंट हो सिंपले सिंपले में अलोड़ा सबस्टांस देट अंडर्गोस चेंज तो इनकोई चेंज अप्स मिलते हैं एक लाया सबस्टांस मिल जाता है ठीक है जो निए सबस्टांस मिलता है में है इंडर्गोस डम क्या अट यह संचरां सबस्टांस वेडिए जासे मिलता अंडर्गोस सबस्टांस और बिर्ण दी दैकर दागशा सबस्टांस कुछ तहीं क्यां था है करिक्शी काम активशन writing of Kenkel equation कैसे लिखते है उसको देखते है मेरको लगता हाँ जिलिए अपना काफी है ठीक है अगले वीडियो में देखेंगे उसको हाउ तर राइट दे केनिकल रियक्शन और उसके टाइपस देखें केनिकल रियक्शन के टाइपस क्या क्या है तो आपको वीडियो अच्छी लगे होगी, अगर वीडियो अच्छी लगे तो चानल को सब्सक्राइब, शेयर, एंद प्रेस देबल ऐकन, फर्दर अप्डेट्स, थैंक यू